नमस्कार, मैं हूं निशा, आप देख रहे हैं Asia News India. जैसा कि आप सभी जानते हैं कि एक किसान के लिए अपने फसल को बचा पाना बहुत बड़ा इशू होता है, क्योंकि अगर वो दिन भर सुरक्षा के लिए खड़ा भी हो तो रात के वक्त वो पूरी रात खेत में खड़ा नहीं रह सकता। अब ऐसे में बाहरी जितने भी जानवर होते हैं वो आकर फसल को बर्बाद कर देते हैं। ऐसे में किसान का वक्त भी जाया होता है और इकोनॉमिकल प्रॉब्लम भी आ जाती है। अब ऐसे में किसानों के पास कोई चारा नहीं बचता, ना तो वो आर्थिक तौर पे मजबूत होते हैं और ना ही उनका वक्त बचता है। ऐसे में किसान हताश और निराश हो जाते हैं। कई किसान इस वजह से अपनी फसल बर्बाद होने की वजह से कई बार ये खबरें आती है कि वो आत्महत्या तक कर लेते हैं, क्योंकि उनके पास दूसरा कोई चारा होता नहीं है जीवन जीने का, ना ही कोई दूसरा साधन होता है। अब ऐसे में एक अच्छी खबर आई है जिसमें बताया जा रहा है कि दिल्ली में रहने वाले चौबीस साल के अभय शर्मा ने एक ऐसी मशीन बनाई है जिससे आवाज के जरिए उसमें इस तरीके के साउंड फिट किए जाएंगे जिसके जरिए आवाज के जरिए वहां आने वाले जितने भी जानवर होंगे उन्हें रोका जा सकता है। आइए इस विकसित नए मशीन के बारे में हम आपको बताते हैं।
सबसे पहले हम आपको बताना चाहेंगे अभय शर्मा के बारे में। अभय शर्मा एक मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक़ रखते हैं। उन्होंने इंजीनियरिंग की पढ़ाई की है। बचपन में से वे नेचर लवर रहे हैं और जंगलों की सैर करना उनका शौक रहा है। इस मशीन को तैयार करने के आइडिया को लेकर वे बताते हैं कि पढ़ाई के दौरान 2016-17 में उत्तराखंड के एक गांव में उनका जाना हुआ। वहां उन्होंने देखा कि किसानों और जंगली जानवरों के बीच एक तरह से जंग छिड़ी है। जानवर फसल और किसानों को नुकसान पहुंचाते हैं, जबकि किसान जानवरों को निशाना बनाते हैं। इससे किसान और जानवरों दोनों को ही नुकसान पहुंचता है। अभय कहते हैं कि इसे देखने के बाद मेरे मन में आइडिया आया कि हमें इस तरह का प्रोडक्ट लॉन्च करना चाहिए जिससे यह समस्या भी दूर हो जाए और किसी को नुकसान भी नहीं पहुंचे। इसके बाद उन्होंने अपनी बड़ी बहन के साथ मिलकर काम करना शुरू किया। इंटरनेट की मदद ली, अलग-अलग तरह के इक्विपमेंट और कॉन्सेप्ट के बारे में जानकारी जुटाई और घर पर ही करीब दस हज़ार रुपए की लागत से एक मशीन तैयार की और उसे एक खेत में इंस्टॉल कर दिया। इसका अच्छा रिस्पॉन्स भी मिला। मशीन की साउंड सुनते ही जानवर भाग खड़े होने लगे। अभय कहते हैं कि तब हमारे दिमाग में इस प्रोडक्ट को लेकर बिजनेस का कोई आइडिया नहीं था, लेकिन इस मशीन को देखने के बाद कई लोगों ने हमसे कांटेक्ट किया और इसकी डिमांड की। तब हमें रियलाइज़ हुआ कि इसे कॉमर्शियल लेवल तक ले जाया जा सकता है। इसके बाद हम लोगों की डिमांड के मुताबिक प्रोडक्ट तैयार करने लगे। कुछ दिनों तक ऐसे ही चलता रहा। हम पढ़ाई भी करते रहे और साथ में अपने प्रोजेक्ट को लेकर काम भी करते रहे। इस तरह धीरे-धीरे हमारे पास पैसे इकट्ठे होते रहे। अभय के मुताबिक जब फॉरेस्ट गार्ड्स को इस मशीन के बारे में जानकारी मिली तो उन्होंने अभय से कांटेक्ट किया। खुद के लिए ऐसी मशीन की डिमांड की जिससे जंगली जानवर उन पर हमला नहीं कर सके और रात को जंगल में ड्यूटी करते वक्त उन्हें सहूलियत मिले। इसके बाद अभय ने रिसर्च वर्क शुरू किया और साल 2019 में एक स्मार्ट स्टिक तैयार की जिसकी मदद से जंगली जानवरों के हमले को कंट्रोल किया जा सके।
साल 2019 में अभय की इंजीनियरिंग की पढ़ाई पूरी हो गई, नौकरी का ऑफर मिला, लेकिन उन्होंने तय किया कि अब आगे इसी प्रोजेक्ट को लेकर काम करना है। इसके बाद गाजियाबाद में उन्होंने क्यारी नाम से अपने स्टार्टअप की शुरुआत की और लोगों की डिमांड के मुताबिक प्रोडक्ट तैयार करने लगे। हालाँकि शुरुआत में बहुत अच्छा रिस्पॉन्स नहीं मिला, महीने एक दो ऑर्डर ही आ रहे थे। इसके बाद अभय ने मार्केटिंग का दायरा बढ़ाया, कई शहरों में खुद के डीलर्स तैयार किए, सप्लाई चेन डेवलप की ताकि छोटे-छोटे शहरों में भी लोगों तक प्रोडक्ट पहुंच सके। इससे उनकी कंपनी को अच्छी खासी ग्रोथ मिली। इसके बाद उन्होंने ऑनलाइन मार्केटिंग पर फोकस किया। सोशल मीडिया पर अपनी कंपनी के नाम से पेज बनाया और प्रोडक्ट की फोटो वीडियो अपलोड करने लगे। अपने प्रोडक्ट के बारे में ब्लॉग लिखने लगे। इसका उन्हें फायदा भी मिला और ग्राहकों की संख्या भी बढ़ गई। भारत के साथ ही दूसरे देशों में भी उनके प्रोडक्ट की डिमांड होने लगी। फिलहाल हर महीने उनके पास 1000 से ज़्यादा प्रोडक्ट के ऑर्डर्स आ रहे हैं। आम किसानों के साथ ही कई राज्यों की सरकारों ने भी उनसे प्रोडक्ट खरीदे हैं। अभय की टीम में 10 लोग काम करते हैं जो प्रोडक्ट तैयार करने से लेकर मार्केटिंग और डिलीवरी में मदद करते हैं। फिलहाल अभी अभय दो तरह के प्रोडक्ट की मार्केटिंग करते हैं। एक स्मार्ट स्टिक जो खतरनाक जंगली जानवरों के हमले से बचाती है, दूसरी एनाइडर्स जो जानवरों से फसलों की सुरक्षा करती है। स्मार्ट स्टिक इलेक्ट्रिक से चार्ज होती है। एक बार चार्ज होने के बाद यह पाँच छः दिनों तक काम करती है। इसमें तीन तरह की लाइट लगी है जिसे सेल्फ एडजस्ट किया जा सकता है। इसके अलावा इसमें स्टन गन और पेंटिक बटन लगा है। इसमें सेल्फ डिफेंस और जानवरों को भगाने में मदद मिलती है। बड़े से बड़ा जानवर डरकर पीछे भाग जाते हैं। इसकी कीमत आठ हज़ार रुपये से शुरू होती है। सबसे अच्छी बात है कि इसे आसानी से कैरी किया जा सकता है। इस तरह एनाइडर्स सोलर एनर्जी से चार्ज होता है। यह पोर्टेबल होता है और आसानी से एक खेत से दूसरे खेत में लगाया जा सकता है। यह 100 फीट से लेकर 300 फीट तक के एरिया को कवर करता है। यह अपने साउंड की मदद से जंगली जानवरों को खेत में जाने से रोकता है। इसे धूप, बारिश या मौसम के किसी भी प्रकोप से नुकसान नहीं पहुंचता है। इसकी भी कीमत आठ हज़ार रुपये से शुरू होती है। किसानों के लिए सबसे बड़ी चुनौती अपने प्रोडक्ट को सुरक्षित रखना होता है, खास करके हरी सब्जियां और फल। ये बहुत जल्द खराब हो जाते हैं। ज़्यादातर किसानों के पास अपने प्रोडक्ट को सुरक्षित स्टोर करने की जगह नहीं होती है। इस वजह से उन्हें अपने प्रोडक्ट औने पौने दामों पर ही बेचना पड़ता है। इस परेशानी को दूर करने के लिए बिहार के मधुबनी जिले में रहने वाले विकास झा ने एक पहल की है। उन्होंने अपने दोस्त के साथ मिलकर एक ऐसी सब्जी कूलर तैयार किया है जो बिना इलेक्ट्रिक और फ्यूल के हफ्ते के सातों दिन हरी सब्जियों और फलों को सुरक्षित रख सकता है। इसमें किसानों को अच्छा खासा फायदा हो रहा है। पिछले दो सालों से विकास देश भर में इसकी मार्केटिंग कर रहे हैं। फिलहाल उनकी कंपनी का टर्नओवर दो करोड़ रुपए हो चुका है। आप यहाँ साफ देख सकते हैं कि इसमें दो लोगों की कहानी बताई गई है और दोनों ही अभी अच्छी खासी रकम की कमाई कर रहे हैं और किसानों की मदद भी कर रहे हैं।
तो आपने देखा, ये पूरी तरह से साफ है कि वो पिछले दो सालों से इस फील्ड में मार्केटिंग कर रहे हैं और उन्हें लगभग दो करोड़ तक का टर्नओवर हो चुका है। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Asia News India, रांची।